हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिसके मदद से आप अपने फ़ोन का पासवर्ड अगर भूल गए हैं तो आप अपने फ़ोन को कैसे फॉर्मेट कर सकते हैं दूसरे फ़ोन के ज़रिए। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपका फ़ोन कहीं खो गया है तो आप उस फ़ोन को कैसे फॉर्मेट कर सकते हैं किसी दूसरे फ़ोन के ज़रिए। जैसे कि क्या होता है कि अगर आपका फ़ोन कहीं पर गुम हो जाता है तो उसमें आपके बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स जो रहते हैं या कोई भी डाटा आपका जो रहता है उस फ़ोन में, तो वो दूसरा कोई ले करके उसको यूज कर सकता है, जो कि आपको बहुत ही नुकसान हो सकता है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा ट्रिक जिसके ज़रिए आप उस फ़ोन के सारी डाटा को एक बार में फॉर्मेट करके डिलीट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज शर्मा, आपको मैं अपना चैनल Tech Tips Tak में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे जा कर के क्लिक करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारा हर एक वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपका फ़ोन कहीं खो गया है तो आप उसको कैसे फॉर्मेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों आपको इस जानकारी के लिए सबसे पहले आपको एक ऐप को डाउनलोड करना होगा। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको सर्च करना है प्ले स्टोर में find my device को सर्च कर लेना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि इसको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि मैंने इंस्टॉल कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको एक कंटिन्यू एज और आपका जो भी यूट्यूब चैनल है या ईमेल आईडी है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके ज़रिए आप यहाँ से कंटिन्यू करके भी लॉगिन कर सकते हैं अगर वही आपका ईमेल आईडी होगा तब। अगर वह ईमेल आईडी नहीं है, वो दूसरा ईमेल आईडी है, या, या आप चाहते हैं कि मतलब यहाँ से दूसरा को किसी का फ़ोन अगर आप सर्च करना चाहते हैं, उस फ़ोन को फॉर्मेट करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ से साइन इन एज गेस्ट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको क्या करना है कि यहाँ आपका ईमेल आईडी डालना है। आपको वह ईमेल आईडी डालना है जो फ़ोन आपका खो गया है, उसमें जो ईमेल आईडी उसमें उस फ़ोन में है उसको ही आपको यहाँ पे एंटर करना है। जैसे कि मैं दू, अपना दूसरे फ़ोन का ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करके आपको दिखा देता हूँ। ईमेल आईडी एंटर करने के बाद आपके सामने एक नेक्स्ट बटन मिलेगा, इसको आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पासवर्ड डालने को बोलेगा, आपको यहाँ उस ईमेल आईडी का पासवर्ड डाल लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट कर लेना है।
उसके बाद आपको यहाँ से अलाउ कर लेना है। उसके बाद आपके सामने आपका फ़ोन का जो लोगो है, यानी कि आपका फ़ोन का जो है वो उसकी जानकारी आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा। कौन सा फ़ोन है उसका आइकन यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर वह फ़ोन स्टार्ट होगा तो आपको यहाँ से लोकेशन भी देखने को मिल जाएगा। अगर वह फ़ोन बंद हो, हो गया होगा तो यहाँ पे लोकेशन देखने को नहीं मिलेगा। अगर स्टार्ट होगा वह फ़ोन तो आपको लोकेशन भी यहाँ से देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आपको प्ले साउंड, प्ले साउंड अगर आप करते हैं तो अगर आपके आसपास में फ़ोन होगा तो वह रिंग ऑटोमेटिक करने लगेगा। अगर इसको आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ से वह फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक रिंग करने लगेगा, अगर वह फ़ोन बंद भी होगा तो। और उसको अगर आपके पास में है तो उसको बंद करने के लिए उस रिंग को आपको यहाँ से स्टॉप साउंड कर लेना है। तो इससे क्या होगा कि अगर आपका फ़ोन आपके घर में ही कहीं पे खोया है तो आपको आसानी से मिल सकता है प्ले साउंड के ज़रिए। और यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सिक्योर डिवाइस। यहाँ से आपको क्या करना है कि क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से उस फ़ोन पे एक मैसेज आपको भेजना है कि भाई मेरा फ़ोन है, इसको वापस कर दो, और अपना मोबाइल नंबर भी डाल लेना है। अपना वो मोबाइल नंबर उसको उस मोबाइल नंबर को डालना है जिस मोबाइल नंबर से आप उससे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो उस मोबाइल नंबर को यहाँ आपको एंटर कर लेना है। यह प्रोसेस उसके लिए अगर आप कहीं गए हैं और वहाँ आपका फ़ोन चोरी हो गया तो उसके लिए यह प्रोसेस है। यहाँ से आप अपना जो भी है आप अपना यहाँ पे मैसेज टाइप कर लेंगे कि भाई मेरे को फ़ोन यहाँ पहुँचा दो या जो भी है आप यहाँ पे डाल सकते हैं और यहाँ अपना एक नंबर डाल सकते हैं जिस नंबर से उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अगर वो अगला आदमी जिसको फ़ोन मिला होगा, अगर वो आपके पास फ़ोन पहुँचाना चाहता है तो वह आपसे कांटेक्ट करके फ़ोन को पहुँचा सकता है आपके पास। तो ऐसा तो होता बहुत कम है, अगर लक अच्छा हुआ तो पहुँचा भी सकता है। उसको यहाँ एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इरेज डिवाइस। इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में यानी कि जो फ़ोन खो गया है उसमें जो भी डाटा होंगे यहाँ से फॉर्मेट आप उस फ़ोन को कर सकते हैं। यानी कि अभी आप जैसे कि मैं यहाँ पे दूसरे फ़ोन में उस ईमेल आईडी को डाल करके ओपन किया हूँ, जो ईमेल आईडी मेरा जो फ़ोन खो गया है उसका ईमेल आईडी इस फ़ोन में। तो यहाँ से अगर मैं इरेज डिवाइस करता हूँ तो क्या होगा कि उस फ़ोन के सारे डाटा जो होंगे वो डिलीट हो जाएंगे, जिससे मेरा जो भी डाटा उस फ़ोन में था वो कोई दूसरा नहीं यूज कर सकता है। तो इस तरह से आप यहाँ से find my device यानी कि इस ऐप के ज़रिए आप अपने फ़ोन को अगर घर में है या आसपास में है तो प्ले साउंड के ज़रिए आप उसको पता कर सकते हैं, या आप उसको अगर सिक्योर डिवाइस करना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऑप्शन दे करके मोबाइल नंबर दे करके आप कर सकते हैं। अगर आप उसका सारे डाटा को डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। और, और साथ ही साथ उस फ़ोन के I am आई जो नंबर आता है अगर उसको आपको पता करना है तो आपको यहाँ क्लिक करके आपको अपने फ़ोन की सारी जानकारी देखने को मिल जाएगा। अगर वह फ़ोन स्टार्ट होगा तो आपको यहाँ पे लोकेशन भी देखने को मिल जाएगा। बस यही एक छोटी सी जानकारी आपको देनी थी। और अच्छा लगे वीडियो तो फिर मैं आपसे एक बार निवेदन करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।